Okay, so good evening all of you. आज CS1 का पहला ओरिएंटेशन क्लास है, तो आज हम लोग कुछ पढ़ेंगे नहीं, आज हम लोग समझेंगे कि CS1 जो पेपर है एक्चुअरियल स्टैटिस्टिक्स का, इसमें बेसिकली करना क्या होता है हमें, एंड एक्चुरियल में सक्सेस के लिए क्या एक्चुअल में रिक्वायर्ड है, हम लोग ये समझेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखो, आपने ये जो कोर्स और जो लोग भी ऑनलाइन है वो लोग सब मेरे से बातें कर सकते हैं। जैसे बहुत स्टूडेंट का क्वेरी आता है कि क्या आप इंडिविजुअल बेसिस में डाउट्स लेते हैं, द आंसर इज यस। ये एक नॉर्मल एक क्लब की तरह है, आप लोग को कोई भी टाइप का क्वेरी है आप लोग कभी भी मेरे से पूछ सकते हैं, ठीक है ना, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। तो आइए, CS1, ठीक है, सबका मोस्टली फर्स्ट पेपर होता है CS1, राइट? कितने लोग यहाँ पर है जो लोग का फर्स्ट पेपर है? ये हमारा पहला क्लास है। शर्मा प्लीज आप पहले देखो कि क्या हो रहा है and have a brief outline की क्लास कौन सी क्लास है। This is the orientation class, so there is no previous lecture, okay. देखो, Actuary का जो कोर्स है ना, इसमें आपको टोटल में देर आर 13 एग्जाम्स। लोग बोलते हैं Actuary में बहुत मैथ्स है, एक्चुअल में मैथ्स नहीं है, स्टैट्स है। तो CS1, CS1 का जो पेपर है, अगर आप इसको देखेंगे, आ जाइए, CS1 का जो पेपर है, तो CS1 में आप सीखेंगे स्टैटिस्टिक्स एकदम पूरा स्क्रैच से, एंड इसके साथ में आपको करना है आर Programming, ठीक है, ये दोनों चीज आपको करनी है। कैसे होगा एग्जाम? अगर आप IAI से एग्जाम कर रहे हैं तो भी ओबीए हो गया है, यानी IAI में आपको टाइपिंग नहीं करना है। 100 मार्क्स का आपका ओबीए होगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, एमसीक्यू जो आएंगे वो 1 टू 5 मार्क्स के आएंगे, ठीक है। एंड अगर आप IFoA से कर रहे हैं तो आपका 100 मार्क्स का रिटर्न होगा, जो आपको मैथमेटिकल टाइपिंग एमएस वर्ड पे करना है। तो डे 1 से हमारी ना बहुत सारी मैथमेटिकल टाइपिंग की भी वीडियोस डाली हुई है, तो वो सब आपको डे 1 से प्रैक्टिस करना है, क्योंकि देखो अभी तो आप कॉपी में करो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि शुरू में आपको थोड़ा सा समझने में टाइम लगेगा चीजों को, बट अल्टीमेटली आपको करना क्या है ये सोचो, आपको करना तो मैथमेटिकल टाइपिंग ही है। ये हो गया पेपर ए का। पेपर बी जो है आपका, पेपर बी अगेन 100 मार्क्स, उसमें आपका आर Programming टेस्ट होता है पूरा, एकदम पूरा स्क्रैच से हर चीज कराया जाएगा आपको, उसका बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है।
अब देखो Actuaries का जो कोर्स जो आपने ज्वाइन किया है ना, इसका आपका एक मकसद जरूर होगा कि आपको क्या करना है। आपको Actuary बनना है, उसके लिए आपको 13 लेवल्स पूरे क्लियर करने पड़ेंगे। पूरा आपको 13 लेवल्स क्लियर करने के लिए 4 टू 5 इयर्स का टाइम चाहिए, ठीक है। एंड डेली बेसिस में आपको कितना पढ़ना पड़ेगा? डेली बेसिस में आपको 4 से 5 घंटे पढ़ने पड़ेंगे। ट्राई करो कि हर अटेम्प्ट में 2 एग्जाम दो, तो उससे क्या होगा, 1 मेजर पेपर, मेजर पेपर में आपका क्या क्या आ गया, CM, CS, CP1, SP और SA। सो इन टोटल आप देखोगे मेजर में आपके 8 एग्जाम्स हैं, ठीक है। माइनर पेपर्स में क्या आ गया आपका, माइनर पेपर्स में आपके आ जाएंगे CB1, 2, 3, CP2, CP3। तो एक बड़ा और आप एक छोटा पेपर अगर देते हो तो उससे आपका सबसे बड़ा एडवांटेज क्या होगा ना कि आपका 2.5 साल बचेगा। जो CB1 आप अलग से देते, जो CB2 आप अलग से देते, उसी को अगर आप क्लब करके देंगे तो आपका 2.5 साल के करीब बचेगा, ठीक है। पहला चीज ये। Uh, Dilmi, the classes will be in Hindi and English only. So, uh, if you're not able to understand, then you can watch the recorded lectures, and, uh, there will be industry expert sessions. So those classes are in all English, and we already have a all English full set recorded, so you can watch from there. Okay. So अभी देखो ये जो है ना, आपको अभी आप फर्स्ट एग्जाम कर रहे हो, अभी आपको लग रहा है हाँ होगा नहीं होगा, ये सब थोड़ा बहुत आपको मन में आ रहा होगा, बट धीरे धीरे करके एक एक पेपर क्लियर होते जाएगा एंड आप में कॉन्फिडेंस बूस्टअप होते जाएगा। बट पहला अटेम्प्ट is very important. पहला अटेम्प्ट का मतलब होता है कि आपको 100% पूरा एफर्ट लगाना पड़ेगा, आप टाइम वेस्ट नहीं कर सकते। एंड you are blessed कि आप सही टाइम पे सही कोर्स चूज किए हैं Actuaries को और आप सही जगह पे ट्रेनिंग ली है। बहुत अच्छा चीज है ये, ठीक है। पूरा जो हमारा रिकॉर्डेड सेट है वो उससे अच्छा कोई रिकॉर्डेड सेट बन नहीं सकता है। मैंने उसमें IFOA का सारा पास पेपर, इंस्टीट्यूट का सारा मटेरियल, ठीक है ना, X assignment, Y assignment, paper B के सारे रिसोर्सेज, II के पास पेपर्स, SOA के क्वेश्चन, सब कुछ कराया हुआ है। लेकिन वो आपको जो पूरा सेट है वो डेडिकेटेडली करना पड़ेगा। जो फिजिकल क्लास हो रहा है वो फिजिकल नहीं तो ऑनलाइन मोड में आपको करना है। फिजिकल is Best, अगर नहीं है आपके जगह पे लोकेशन तो फिर आप ऑनलाइन में करेंगे। एंड रिकॉर्डेड लेक्चर्स तो देखना ही पड़ेगा, ठीक है। तो इस पैटर्न में अगर आप जाएंगे तो कोई भी बड़ा पेपर को करने के लिए 2 आवर्स एवरी डे, ठीक है, 2 hours every day for 4 months, ठीक है, एंड छोटा पेपर को करने के लिए वन आवर्स एवरी डे। तो चार से पांच घंटा आपको, देखो मैं चार से पांच घंटा इसलिए बोल रहा हूं ना, आप जब किताब लेके बैठेंगे पांच घंटा तब जाके तीन साढ़े तीन घंटा का पढ़ाई होगा। एंड थोड़ा सा माइंडफुल रहना पड़ेगा कि आप अपना टाइम को कैसे यूटिलाइज कर रहे हो, ठीक है। देखो कोर्स पढ़ाया हुआ है पूरा, कोर्स का प्रॉब्लम नहीं है, बट जनरल जो गाइडेंस होता है वो बहुत मैटर करता है कि आपको कैसे पढ़ना है। वो बहुत, इसका पैसा दिया है, इसी बात के पैसे, नहीं तो हम भी तुम्हारे जैसे हैं, ये समझ लेना, एकदम पूरा सेम सेम। कैसे पढ़ना है वो बहुत जरूरी है। आप कोई भी दिन स्किप नहीं कर सकते, आपके डिसिप्लिन का बात है कि आप कोई भी एक दिन पढ़ना स्किप नहीं कर सकते हो, उसको आपको रूटीन में लाना पड़ेगा। ट्राई करो कि सेम टाइम पे पढ़ो, ऐसा नहीं कि कभी तीन बजे पढ़ लिया, कभी चार बजे पढ़ लिया, कभी पांच बजे पढ़ लिया, ऐसा नहीं होगा। एक रूटीन बना के चलना पड़ेगा कि या तो मैं शाम को पढ़ूंगी छह से आठ, या फिर मैं रात को पढ़ूंगी, या फिर मैं सुबह पढ़ूंगी। Early morning is the best, ठीक है। कॉलेज जाने के पहले, किसी का कॉलेज अगर आठ बजे से भी चालू होता है तो भी वो पढ़ सकता है पांच से सात। सुबह चार साढ़े चार बजे उठो, रात को जल्दी सो। This is the normal routine जो वो लोग फॉलो करते हैं। कोई भी दिन स्किप नहीं कर सकते, कोई भी अटेम्प्ट स्किप नहीं कर सकते ActuarialScience में, ये बहुत जरूरी बात है। कोई भी अटेम्प्ट स्किप नहीं कर सकते। अभी जो लोग फर्स्ट ईयर में है वो लोग को छह अटेम्प्ट मिलेंगे। छह अटेम्प्ट में कोई चाहे तो वो आराम से एसोसिएट Actuary बन सकता है, ठीक है। एक दो एक दो पेपर करके आराम से आप एसोसिएट Actuary बन सकते हो, ठीक है। एंड फेलोशिप के लिए आप फिर एक डेढ़ साल का टाइम और ले लो, तो चार साढ़े चार साल में आप आराम से Actuary बन सकते हो आज के दिन पे, because सारे लेवल्स के लिए रिसोर्सेज अवेलेबल है, ठीक है ना। उतना कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन क्या है, आपको एक जन को अपना मेंटर मान के चलना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप सबसे राय लेते हुए चल रहे, नहीं हो पाएगा। आपको एक जन को अपना मेंटर मान के चलना पड़ेगा कि मैंने इस जन को अपना मेंटर माना है तो मैं इसको ही मतलब वो करूंगी, ठीक है। आप समझ पा रहे हो? देखो CS1 का जो एग्जाम है ना, इसमें आपका ए और बी दो एग्जाम होगा, सेवेंटी थर्टी का रेशियो होता है, दोनों एग्जाम होगा सौ सौ नंबर का। जैसे मान लो पेपर ए में आपको आया 80 आउट ऑफ 100 और पेपर बी में आपको आया 50 आउट ऑफ 100, तो 80 into seventy percent plus 50 into thirty percent, तो यहां पर आपका 56 और यहां पर आपका 15, तो आपका वेटेड एवरेज जो स्कोर आएगा वो कितना आएगा, 71। और अगर आपका कट ऑफ स्कोर है 63 तो आपका 71 आया, मतलब आप पास। मार्क्स से ज्यादा मैटर करता है कि आपको सब चीज समान भाव से पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि ये प्रोफेशनल एग्जाम है। लोग मेरे से बोलते हैं एग्जाम के पहले कि सर कुछ इंपॉर्टेंट बताइए। इंपॉर्टेंट बोल के कुछ नहीं होता है, तुम जो छोड़ के जाएगा उसी से 20 नंबर का क्वेश्चन आ जाएगा। बट हाँ, अभी हम लोग जब करिकुलम डिस्कस करेंगे, जैसे एक बार मैं करिकुलम पूरा डिस्कस करूंगा CS1 का भी, तो देखो हम लोग कैसे कैसे क्या करेंगे ये समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। कैसे कैसे क्या करेंगे हम लोग।
सबसे पहले आपका चालू करेंगे बेसिक प्रोबेबिलिटी से, ठीक है। सबसे पहले हम लोग चालू करेंगे बेसिक प्रोबेबिलिटी से। What is probability, थोड़ा बहुत उसके क्वेश्चंस करेंगे, समझेंगे वेन डायग्राम, सेट्स वगैरह क्या होता है, क्योंकि बहुत लोग को एकदम पूरा कोई आइडिया नहीं होता। हम लोग मान के चलेंगे जीरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स में, तभी वो बात बनेगी, नहीं तो नहीं बनेगी, ठीक है। अब बेसिक प्रोबेबिलिटी में क्या है ना, मैं आपको हिंट दूंगा, ठीक है, मैं आपका एक क्लास लूंगा इस पे, ठीक है। शिवांगी मैम का, शिवांगी मैम का रफली अराउंड वन आवर का फिफ्टीन सेशंस लिया हुआ है बेसिक स्टेटिस्टिक्स में। ये आपको देखना है, ये एकदम पूरा रिसेंट हमने लास्ट अटेम्प्ट में लिया है। बेसिकली इसमें क्या क्या है पहले समझो। इसमें आपको मिलेगा complete basic probability, basic stats, mean क्या होता है, मीडियन क्या होता है, मोड क्या होता है, स्क्यूनेस क्या होता है, वेरिएंस क्या होता है, ठीक है, बॉक्स प्लॉट क्या होता है, बार ग्राफ क्या होता है, ये सब। उसके बाद में इसमें आपका आएगा रैंडम वेरिएबल, ठीक है। इसके बाद में आपका आएगा प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन। तो इस पे मैम ने ना अच्छे से सेशंस लिए, तो मैं लूंगा, but I will cover all the important parts, ठीक है। बट मैम का ये 15 सेशंस यूट्यूब पे है, ये सबको देखना मैंडेटरी है। फिर सब लोग ये ना बोले कि कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, बताएं नहीं आप सर, हम कंफ्यूज हो रहे हैं, इतना सारा फोल्डर्स है। मैं अभी बता दे रहा हूं, ये जो 15 सेशंस है मैम का, ये देखना अटमोस्ट इंपॉर्टेंट है। शुरू का भी जो 15-20 दिन है ना, यस डेफिनेटली आपका जो क्यू फोरम है, आपका जो बेसिकली डैशबोर्ड है, क्यू फोरम तो हट चुका है अब, जो उसके बदले में डैशबोर्ड आया ना, उसमें सब चीज हम लोग डाल देंगे, तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने वाली कोई भी दरकार नहीं है, ठीक है। हाँ उसमें भी है, उसमें भी है, ठीक है। तो ये जो चार चीज है ना, देखो आपका जो पहला चैप्टर है, पहला चैप्टर आपका है प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, लेकिन इसके पहले बहुत सारे प्री रिक्विजिट्स है जो हम लोग को करने पड़ेंगे, ठीक है। हम डायरेक्टली तो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन से स्टार्ट नहीं कर सकता है, ठीक है, समझो ये सब चीज को। उसके बाद हम अभी क्या कराएगा, आप तो ये रिकॉर्डिंग में कर रहे हो, और आपको रिकॉर्डिंग में क्या करना है ध्यान देना।
और आपको रिकॉर्डिंग में क्या करना है, रिकॉर्डिंग में आपको करना है आर Programming का बेसिक लेक्चर्स। आर Programming का जो कंप्लीट CS1 का रिकॉर्डेड लेक्चर्स है वो आपको शिवांगी मैम का रिकॉर्डिंग में मिलेगा। एंड सिद्धार्थ सोंथालिया सर अभी तक CS1 में माने ही स्कोर्ड 95 एंड उनको दो साल हो गए हमारे साथ पढ़ाते हुए। लाइक ही एक ऐसा जन है जिसको मैंने आज तक ऐसा देखा नहीं, मतलब मैंने इतने सारे बच्चों को पढ़ाया है and when sir teaches he just flawless. तो आपको दोनों चीज मिलेगा, शिवांगी मैम का कंप्लीट CS1 का जो आर Programming का लेक्चर्स है वो भी मिलेगा एंड पूरा आर Programming का कंटेंट लाइव भी होगा, लाइव भी होगा और टाइम उसका रहता है नौ बजे। क्या चीज? रात को, ठीक है, वो ऑनलाइन होगा, घर पे होगा। The timing is 9 PM to 9:30 PM के बीच में चालू होता है एंड बहुत ज्यादा नहीं होता है, वो वन आवर की सेशंस होती हैं, ठीक है। ये कब चालू होगा? अभी जैसे क्या मेरा लगातार क्लास है ना, मैं अभी यहाँ पर हूं, फिर जब मैं ये आपका नेक्स्ट वीक से चालू हो जाएगा आर Programming का जो Classes है कंप्लीट। बट क्या बेसिक थोड़ा मैम का देखा हुआ होने से बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक है। एक चीज को दो दो तीन तीन चार चार बार जब तक नहीं करेगा ना भाई, तब तक तुम्हारा वो कॉन्सेप्ट नहीं बैठेगा। CS1 बेस है पूरा Actuaries का करिकुलम का, ठीक है। तो CS1 जितना अच्छा से पढ़ सकता है उतना अच्छा से पढ़ना, उतना टाइम देके पढ़ना। मैंने इसको पढ़ने का ऐसा नहीं कि भाई हाँ तुम दिन का आधा घंटा कैसे ना कैसे करके निकाल लिया, वो चीज नहीं है। तुमको एकदम पूरा सॉलिड वे में जितना अच्छा से तुम पढ़ सकता हो उतना अच्छा से तुमको CS1 पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। ये हुआ। इसके बाद में सबको, सब लोग मेरे साथ साथ है, जितने भी लोग हैं 28 पीपल are there, सब लोग मेरे साथ साथ है। चैट बॉक्स पे प्लीज बता दीजिए हाँ ना, ठीक है, ओके। देखो ये सब तो ठीक है। अब तो आप Programming का मैंने आपको बता दिया, रिकॉर्डेड पेपर भी पूरा मैम का है। टुवर्ड्स the end के चैप्टर्स का मे बी ना हो, लाइक जैसे, uh, starting from correlation and, uh, uh, EBCT Bayesian towards the end का जो चार का चार पांच चैप्टर है वो मैम का मे बी नहीं होगा क्योंकि ओल्ड था बोल के हमने हटा दिया। तो वो आपको पूरा लाइव सिद्धार्थ सर कराएंगे, लेकिन सिद्धार्थ सर का पूरा लाइव कंटेंट है, पूरा अपडेटेड लाइव कंटेंट है, ठीक है ना। तो पेपर भी सेट is totally complete, ठीक है। देखो कोर्स चालू होने से पहले ही 50 घंटे का काम है और वही आपका बेस बनाएगा।
ठीक है, कोर्स चालू होता है आपका, आप ये समझ लो जब तक आप प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन में पहुंचेंगे ना, आपको लगभग लगभग 10 से 15 दिन लग जाएंगे। पेपर ए तो जो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन तक का पूरा कंटेंट है मैं देख के जाऊंगा, उसका टेंशन नहीं है, क्योंकि प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन तक जहां आपका अच्छे से हो गया ना, फिर आपको उतना प्रॉब्लम नहीं होगा। मेन है आपका प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन तक का चीज, मेन है आपका प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन। जहां आपका प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन अच्छे से हुआ, फिर आगे आपको और कोई चीज का टेंशन लेने का दरकार ही नहीं है। सबसे ज्यादा जो मेन है वो है आपका प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, चाहे वो पेपर ए हो चाहे वो पेपर बी हो। सबसे पहले CS1 का, हाँ सक्षम आज से ही चालू करो बेटा, 10 दिन में ट्राई करो खत्म करने का, ठीक है। सबसे पहले आपका जो टारगेट नंबर 1 होना चाहिए, टारगेट नंबर 1 जो होना चाहिए कि मेरे को प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन तक कंप्लीट करना है ए और बी। सर क्या मैं पहले पूरा ए कर लूंगा फिर बी कर लूंगा? The answer is no, आपको ए और बी को साइमल्टेनियसली चलाना पड़ेगा। आप चीज समझो बेटा, लोग फेल क्यों हो रहे हैं? पेपर ए में तो बहुत अच्छा स्कोर आ रहा है, लेकिन पेपर भी पढ़ ही नहीं रहे। लास्ट का 10 दिन 15 दिन में पेपर भी पढ़ रहे, फेल हो जा रहे एग्जाम में। पेपर बी जितना अच्छा होगा उतना अच्छा जॉब लगेगा, क्योंकि तुम्हारा कोडिंग स्किल्स इतना अच्छा है और उतना ही तुम CS2 में अच्छा कर पाएगा, क्योंकि CS2 में भी आर Programming है, ठीक है। तो पहला टारगेट हम लोग का प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन तक का बन गया, ठीक है। अब देखो, तो मैंने आपको बताया कंटेंट में क्या-क्या है। कंटेंट में आपका बेसिक प्रोबेबिलिटी है, फिर आपका बेसिक समराइजिंग डेटा वाला स्टैटिस्टिक्स है, मीन, वेरिएंस, कर्टोसिस, ठीक है, स्क्यूनेस, ये सब सब है, बॉक्स प्लॉट, बार ग्राफ, ये सब कुछ है, ठीक है, डॉट प्लॉट, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन। अब डिस्ट्रीब्यूशन में भी दो टाइप का चीज होता है, एक होता है डिस्क्रीट और एक होता है कंटिन्यूअस। तो हम लोग दोनों टाइप का करेंगे, डिस्क्रीट भी करेंगे और कंटिन्यूअस भी करेंगे, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूशन देखो, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल, मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। एक्स फॉलोज बाइनोमियल, अगर मान लो एन कॉमा पी है, अब ये डिस्ट्रीब्यूशन आ गया ना, ये डिस्ट्रीब्यूशन का एक पीडीएफ मैं आपको बता रहा हूं। Probability capital X is equal to small x, NCX, P to the power x, Q to the power n minus x. अभी कुछ नहीं समझ में आएगा, कोई दिक्कत नहीं, इसको हम लोग बोलते हैं प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन, कोई दिक्कत नहीं। मैं खाली बेसिकली आपको समझा रहा हूं कि आपको करना क्या है। ये डिस्ट्रीब्यूशन आ गया ना, बहुत सारा प्रूविंग मैं करा दूंगा, बट अपना मेन काम प्रूविंग का नहीं है। अपना मेन काम ये है कि ये डिस्ट्रीब्यूशन अप्लाई कहाँ होता है रियल लाइफ में, भैया ये तो बताओ। Actuaries में वी आर नॉट कंसर्न कि formula derivation that is for our own satisfaction, but exam में जो क्वेश्चन आएगा रियल केस स्टडी देगा, अब तुमको ये देखना है कि ये क्या यहां पर लगेगा, ये रियल केस स्टडी में कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन लगेगा, ये अपने को चेक करना है। तो डिस्ट्रीब्यूशन जब भी पढ़ेंगे तो इसी माइंडसेट से पढ़ेंगे कि कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन अप्लाई होगा, ये अपने को देखना है, ठीक है ना। बहुत सारा हम लोग पढ़ेंगे, करीब करीब 20 डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ेंगे, तो कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन अप्लाई होगा हम लोग को ये चेक करना है, ठीक है। समझ में आती है मेरी बात? ठीक है।
डिस्ट्रीब्यूशन जब अपना खत्म होगा उसके बाद आप अपने नेक्स्ट में आते हैं, जनरेटिंग फंक्शन। जनरेटिंग फंक्शंस का मतलब क्या है? जनरेटिंग फंक्शंस कुछ जनरेट होने का फील आएगा आपको, मोमेंट्स जनरेट होंगे। मोमेंट्स का मतलब होता है मीन, वेरिएंस, स्क्यूनेस, ये सब जनरेट होंगे। मैं आपको बता रहा हूं पूरा जो चटनी है ना, जैसे देखो एथलेटिक फिगर जिसका होगा ना वो क्रिकेट भी खेल सकता है, वो फुटबॉल भी खेल सकता है, ये पूरा प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन तक का ही खेला है। वहां तक अगर पानी हो गया ना भाई, फिर कोई टेंशन वाला बात ही नहीं है, फिर कोई टेंशन वाला बात नहीं है, ठीक है। जनरेटिंग फंक्शंस हो गया। उसके बाद में हम लोग आएंगे सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक में, जो आज के टाइम पे, पहले इससे उतना क्वेश्चन नहीं आ रहा था आईएफओ में, आईआई का हॉट फेवरेट रहा है, बट अभी इससे बहुत ज्यादा क्वेश्चन आ रहा है, जॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन। माने दो अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूशंस होंगे, उनका जॉइंट फंक्शन, ठीक है, फिर उसके हिसाब से उसका मीन, वेरिएंस। जैसे फॉर एग्जांपल एक्स एक वेरिएबल है, वाई एक वेरिएबल है, दोनों रैंडम वेरिएबल्स हैं, ठीक है ना। अब दोनों का जॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन आएगा, जैसे for example F X comma Y. Okay, एक छोटा सा वो टेक्निकल एरर आ गया था। मैंने अपना ये, अ, शेयर किया था क्या स्क्रीन? इतना देरी, इतना देरी मैंने अपना स्क्रीन शेयर किया था क्या?
Yes sir.
हाँ स्क्रीन शेयर था ना, ठीक है। मेरे को लगा मैं स्क्रीन ही शेयर नहीं किया, वही मैं बोल रहा था, ठीक है ठीक है। तो बेसिकली जॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन आएगा, ठीक है। अब जिसका सिंगल डिस्ट्रीब्यूशन क्लियर है उसको जॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन में उतना प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। अब जॉइंट अगर आपका क्लियर होगा ना, तो इसी से रिलेटेड आपका आएगा कंडीशनल एक्सपेक्टेशन।
रिसेंट टर्म्स में ये टॉपिक ने पिकअप लिया है, जॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन और कंडीशनल एक्सपेक्टेशन, रिसेंट टर्म्स में इसने बहुत पिकअप लिया है। मतलब अभी क्या हो रहा है ना, इससे काफी क्वेश्चन आ रहा है, तो इसको हम लोग ठहराव के साथ में करेंगे और अच्छे से करेंगे, ठीक है। बीच में हो सकता है मैं आपको थोड़ा बहुत बोलूं कि अब ये रिकॉर्डिंग में देख लो, ये रिकॉर्ड, भाई ये वाला टॉपिक हम लोग लाइव करेंगे क्योंकि इससे बहुत क्वेश्चन भी आ रहा है और हल्का सा कॉम्प्लेक्स भी है, ठीक है। यहां तक देखो आपका प्रोबेबिलिटी का पार्ट आता है, यहां तक CS1 को दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। अब हम लोग आएंगे मैथमेटिकल स्टेटिस्टिक्स वाला पार्ट। देखो स्टैट्स का मेन रोल क्या है पहले ये समझो, स्टैट्स का जो मेन रोल है पहले उसको समझो कि स्टैट्स क्यों पढ़ते हैं। अब जैसे मान लो पूरा जो, अ, इंडिया है उसमें सब लोग क्लास 12 का एग्जाम देता है, उसमें जितना भी लोग क्लास 12 में मैथ्स का एग्जाम में अपीयर किया है उन सबका मेरे को एवरेज चाहिए, ठीक है। तीन चार अलग-अलग टाइप के बोर्ड्स होंगे, हर स्टेट का अपना अलग बोर्ड होगा, समझ रहा है। वैसे डेटा कलेक्शन में ही कितना टाइम लग जाएगा, समझ रहा है। तो इसीलिए मैं क्या करूंगा, मैं सैंपल निकालना चालू करूंगा। मैं हर स्टेट का सैंपल 10 लोग को निकाला और उन सबका मैं एवरेज कर दिया। तो ये एक मेथड हुआ कि सैंपल के बेसिस में पॉपुलेशन को एस्टिमेट करना। अब यही चीज हम लोग को CS1 में सीखना है कि कोई भी चीज का सैंपल के बेसिस में पॉपुलेशन को कैसे एस्टिमेट किया जाता है। जितना बढ़िया सैंपल, जितना रैंडम सैंपल, जितना ज्यादा सैंपल का साइज, उतना बढ़िया मेरा एस्टिमेट होगा, एरर फ्री होगा। मतलब the place where I will reach is very close to the population. Sample के बेसिस में पॉपुलेशन को एस्टिमेट करना है, ठीक है। तो जितना ज्यादा सैंपल का साइज होगा, अगर मैं 100 लोग को लूंगा, 200 लोग को लूंगा, 500 लोग को लूंगा, 1000 लोग, तो जितना बड़ा मेरा सैंपल साइज होते जाएगा उतना मैं पॉपुलेशन के क्लोज आते जाऊंगा, ठीक है। हाँ, इसीलिए बोलते हैं sample mean is known but population mean is unknown. देखो चीज समझो, सैंपल तो तुमको सैंपल तुम जैसे ड्रॉ करेगा उसका मीन तो तुम निकाल ही सकते हैं, बट पॉपुलेशन नहीं पता है तभी ना उसको एस्टिमेट कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो, अब इसीलिए इसमें हम लोग सबसे पहले आएंगे सेंट्रल लिमिट थ्योरम है, बहुत इजी टॉपिक है, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। सेंट्रल लिमिट थ्योरम क्या बोलता है ना कि जब मेरा सैंपल साइज बड़ा हो जाता है तो सारे डिस्ट्रीब्यूशंस को हम लोग नॉर्मल से अप्रोक्सीमेट कर सकते हैं। अगर मेरा सैंपल साइज बड़ा है और अगर मेरे डिजायर्ड जो कंडीशंस अगर वो मीट हो रहे हैं तो मैं उसको नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से अप्रोक्सीमेट कर सकता हूँ। देखो एक बात समझो, तुम लोग बोलेगा सर आप बोले कि हम लोग को ये ये सब चीज करना है, बट पास होने के लिए क्या करना है, तो मैं बोलूंगा कि हाँ लास्ट दस टर्म का आईएफओए का पेपर एंड मेरा सारा लेक्चर्स। तुम्हारा फिफ्टी परसेंट वर्क कट डाउन हो गया ना, तुमको इंस्टीट्यूट का मैट पूरा नहीं पढ़ना पड़ेगा, उसका बैक क्वेश्चन नहीं करना पड़ेगा। तो बेसिकली बोलने का बात क्या है, central limit theorem means approximation. Central limit theorem का मतलब अप्रोक्सीमेशन होता है। तुम एक डाइस थ्रो कर रहे हैं तो क्या क्या आ सकता है, one two three four five six. तुम एक डाइस थ्रो कर रहे हो तो क्या क्या आएगा, one two three four five six, right. तो बेसिकली मैं देखना चाहता हूं कि जब मैं डाइस थ्रो कर रहा हूं तो कौन सा नंबर आ रहा है, वन आ रहा है कि टू आ रहा है कि थ्री आ रहा है। मैं इसको एक हजार बार करूंगा, मैं इसको एक हजार बार करूंगा एंड जो भी नंबर्स आ रहे हैं, जैसे पहला बार किया तो दो आ रहा है, फिर तीन आ रहा है, फिर चार आ रहा है, फिर छह आ रहा है, फिर एक आ रहा है, फिर दो आ रहा है, फिर दो आ रहा है, ऐसे करके मैं एक हजार बार डाइस थ्रो करूंगा और उन सब का मेरे को सम चाहिए। तो वहां पर क्या होता है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का अप्रोक्सीमेशन इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि मेरा सैंपल साइज बहुत बड़ा है, मैंने कितना बार डाइस थ्रो कर रहा है, एक हजार बार, समझा। When the sample size is very large, ठीक है, मैं क्या कर रहा हूं, मैं क्या ट्राई कर रहा हूं, मेरे को हो सकता है कोई प्रोबेबिलिटीज निकालने बोल दे कि जो सम है वो पांच सौ को एक्सीड करेगा या फिर जो सम है वो एक हजार को एक्सीड करेगा, ऐसा करके, ठीक है। So basically central limit theorem से अपना मैथमेटिकल सेंट्रल लिमिट थ्योरम से हम लोग को सब चीज में ये चीज समझना पड़ेगा कि अपने को सैंपल दिया हुआ है और अपने को पॉपुलेशन को कैसे एस्टिमेट करना है, ठीक है। अब पूरा ध्यान उसमें रह जाएगा, अब सैंपल अलग हो जाएगा और पॉपुलेशन अलग हो जाएगा। सेंट्रल लिमिट थ्योरम के पहले क्या होता है, मीन मीन होता है, डेटा दिया हुआ मीन निकालो, बट अभी क्या होगा, पॉपुलेशन का मीन अलग, सैंपल का मीन अलग, ठीक है, नोटेशंस भी अलग हो जाएंगे। इसके बाद में एक चैप्टर है जिसका नाम है सैंपलिंग, ठीक है। इसमें बेसिकली हम लोग और दो तीन डिस्ट्रीब्यूशन सीखते हैं, एफ डिस्ट्रीब्यूशन सीखेंगे, काई स्क्वायर सीखेंगे, ठीक है। और इसमें हम लोग बेसिकली देखेंगे कि वेरिएंस का क्या डिस्ट्रीब्यूशन बन सकता है, ठीक है। तो ये सब बेसिकली हम लोग सैंपलिंग में सीखते हैं। तो देखो अपने को टोटल को अगर अपने देखिए सी एस वन को अपने सेवन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है ना। वो पार्ट मैं पूरा बता दूंगा कैसे कैसे कौन कौन सा पार्ट्स में आ रहा है। इसके बाद में आएगा आपका मेन चैप्टर जिसका नाम है पॉइंट एस्टिमेशन।
पॉइंट एस्टिमेशन चैप्टर में अपने क्या करेंगे? पॉइंट एस्टिमेशन चैप्टर में अपने करेंगे पैरामीटर का एस्टिमेशन। दो मेथड्स है, दो तीन मेथड्स है जिससे हम लोग ये सीखेंगे कि कौन से मेथड से अगर अपने को पैरामीटर का एस्टिमेशन करना है तो अपने कैसे कर सकते हैं। इसमें अपने पैरामीटर का एस्टिमेशन सीखेंगे, ठीक है। यहां तक का ना आपका पूरा बेस बनाता है। देखो सबसे पहले probability distribution and basic statistics, उसका एक बुकलेट हुआ, ठीक है। जो आपका सेकंड जो आएगा, सेकंड पार्ट जो आएगा उसमें आपका आएगा जनरेटिंग फंक्शन, जॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन और कंडीशनल एक्सपेक्टेशन। जो थर्ड पार्ट जो आपका आएगा उसमें आपका आएगा central limit theorem, sampling and point estimation, ठीक है। तो ये यहां तक का, यहां तक से समझ लो 50% आएगा एग्जाम में। एक एवरेज पेपर का अगर मैं बात करूं यहां तक का 50% आएगा, और जो बैलेंस चैप्टर्स है उससे 50% आता है। Balance chapters are super easy, ठीक है ना। उसमें कुछ नए टॉपिक्स, जैसे पहले CT3 होता था, फिर CS1 बनाया गया और आर Programming इंक्लूड किया गया इन द ईयर 2019, और कुछ टॉपिक CT6 जो था उससे आए हैं, तो थोड़े एडवांस लेवल है बट आपको इजी वे में अच्छे से पूरा कराया जाएगा, ठीक है। अब जैसे यहां से अगर आप आएंगे तो सबसे पहले जो यहां पर आपका आएगा वो आपका आएगा कॉन्फिडेंस इंटरवल्स, हाइपोथेसिस टेस्टिंग, इसका अपना बनेगा पार्ट 4। देखो तुम एग्जाम दिया CS1 का, मम्मी पूछी बेटा कैसा गया एग्जाम, तो तुम मम्मी को बोलेगा मम्मी मेरे को लग रहा है 95% चांस है कि 70 से 80 के बीच में आएगा, यही बोलता है ना, तो वही चीज निकालना है। 95% कॉन्फिडेंस के लिए अपने को एक रेंज निकालना है, 90% कॉन्फिडेंस के लिए अपने को एक रेंज निकालना है, यही करना है यहाँ पर, ठीक है। हाइपोथेसिस का मतलब क्या, कोई स्टेटमेंट बोलना। मैं बोला कि भाई मेरा जितना भी सारा स्टूडेंट्स है सबका जो एवरेज होगा हाइट का, हाइट का जो एवरेज होगा वो तुम्हारा 5 फुट 3 इंच से ज्यादा होगा, ये एक स्टेटमेंट बोला, समझा। अब ये मेरे को वायबिलिटी चेक करना है स्टेटमेंट का कि ऐसा है कि नहीं है, तो इस स्टेटमेंट को एक्सेप्ट करे कि रिजेक्ट करे, इसीलिए हाइपोथेसिस टेस्टिंग का चैप्टर बनाया गया, ठीक है। एंड तुम एमबीए कर, तुम सीएफए कर, तुम एफआरएम कर, तुम कुछ भी कर, उसमें ये सब टॉपिक्स जितना भी है ना, जैसे मान ले अभी कभी फ्यूचर में तेरा मजाक के एकदम वर्स्ट के सिनेरियो तो कोई Actuaries करने का इच्छा नहीं है, तो भी CS1 का हर एक टॉपिक तुमको कोई भी फाइनेंस में सबसे ज्यादा काम में आएगा, ठीक है। 95% confidence level for a stock, क्योंकि स्टॉक का जो रिटर्न्स है वो तो नॉर्मल, वो तो, वो तो कोई डिस्ट्रीब्यूशन फॉलो करेगा ना, either follow log normal distribution और नॉर्मल कुछ भी फॉलो कर रहा है मान ले, ठीक है। तो बेसिकली उसका कॉन्फिडेंस लेवल्स बनाना, तो फाइनेंस में स्टेटिस्टिक्स सबसे ज्यादा यूज होता है, ठीक है ना।
उसके बाद में आपका आएगा कोरिलेशन एंड रिग्रेशन, ये बेसिकली आपका आएगा पार्ट फाइव, ठीक है। कोरिलेशन का मतलब tendency to fall in a straight line, कि भाई ये जो स्ट्रेट लाइन है इसमें एक्स और वाई दो वेरिएबल्स है, उसका स्ट्रेट लाइन में फॉल करने का क्या टेंडेंसी है, ठीक है। मान लो मेरे को एक चीज दिया है, उसे दूसरा चीज हम कैसे एक्सपेक्ट कर, कैसे एस्टिमेट कर सकते हैं। एक छोटा सा एग्जांपल दे रहे हैं, इंसान का उम्र के हिसाब से वजन बढ़ता है ना वजन के हिसाब से उम्र बढ़ता है? बताओ, सब लोग ऑनलाइन में बताएंगे। इंसान का उम्र के हिसाब से वजन बढ़ता है कि वजन के हिसाब से उम्र बढ़ता है? उम्र के हिसाब से वजन, तो उम्र जो है, जो एज है वो क्या है? इंडिपेंडेंट वेरिएबल, एंड जो वजन है वो क्या है? Dependent variable. समझा? उसके बाद जो आपका आएगा, उसके बाद जो आपका आएगा, इसके बाद जो आपका आएगा Bayesian stats, EBCT, empirical based credibility theorem. नाम जितना बड़ा है दर्शन उतना ही छोटा है। इसमें दो मॉडल है, मॉडल वन और मॉडल टू, और कुछ भी नहीं है, ठीक है। एंड क्रेडिबिलिटी थ्योरी, ये तीनों चैप्टर्स मिला के आपका आएगा पार्ट सिक्स। देख, पार्ट वन टू थ्री अगर अच्छे से नहीं किया तो पार्ट फोर फाइव सिक्स सेवन पूरा पानी हो जाएगा, कुछ नहीं समझ में आएगा। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि पार्ट वन टू थ्री से उतना क्वेश्चन आएगा नहीं, तो फोर्टी से fifty percent part one two three से आएगा, बट बैलेंस जो सिक्सटी, अगर कोई बोलेगा सर मेरे को तो पास होना है, तो क्या मैं सीधा पार्ट फोर चालू कर सकता हूँ? आंसर is no, पूरा बिल्डिंग ब्लॉक्स है। तो पार्ट फोर फाइव सिक्स सेवन करने के लिए पार्ट वन टू थ्री का पूरा करेक्ट नॉलेज होना चाहिए, तभी हो पाएगा, नहीं तो नहीं हो पाएगा, ठीक है। इसमें देखो ये जो है ना, इसमें बस खाली दो मॉडल है, फिगर्स दिया हुआ रहेगा, मैंने खाली बैठाना है और आंसर निकालना है, समझा तो हम देंगे ही, ठीक है। एंड जो लास्ट जो है आपका वो है जीएलएम, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक और हल्का सा कॉम्प्लेक्स भी है, generalised linear models. Correlation regression अगर अच्छे से समझ में आएगा तो फिर जीएलएम भी अच्छे से समझ में आएगा। ये है आपका part seven, seven parts, seven part, देखो पार्ट सेवन लिखा ना। सो बेसिकली देखो बात सिर्फ इतना सा है, ये एक ब्रीफ जो मैंने इंट्रोडक्शन जो आपको दिया है ना, मतलब बोलने का मतलब ये है कि सेवन जो पार्ट्स है, कोई भी बच्चा चाहे, अब देखो हम लोग एक रफ बनाते हैं कि हम लोग सी एस वन को कैसे कैसे करके करेंगे, ठीक है। ये भी बनाना बहुत जरूरी है।
ठीक है, तो जो पार्ट वन है ये हम लोग जो है टारगेट करेंगे आपका सितंबर एंड तक, ठीक है। पार्ट टू एंड थ्री जो है ये अपने टारगेट करेंगे अक्टूबर एंड तक, ठीक है। पार्ट फोर एंड फाइव जो है ये अपने टारगेट करेंगे नवंबर एंड तक, ठीक है। एंड पार्ट देखो दिसंबर क्या होता है, पूरा क्रिसमस फील्स रहता है। दिसंबर क्या होता है, पूरा क्रिसमस फील्स रहता है, ठीक है। तो उस समय उतना पढ़ाई होता नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे, दिसंबर में अपने रिवीजन करेंगे पार्ट फाइव तक का, मतलब कोरिलेशन रिग्रेशन तक का। मैं एक मॉक टेस्ट भी ले लूंगा, तो आप लोग का पूरा पढ़ने का टाइम भी मिल जाएगा, मैं मॉक टेस्ट वगैरह सब कुछ ले लूंगा। अब ये जो पार्ट फाइव, सॉरी पार्ट फाइव तक तो हो गया था, पार्ट सिक्स एंड ये जो पार्ट सेवन है ना, ये अपने करेंगे जनवरी एंड तक, ठीक है। देखो मैं एकदम ऑनेस्टली बता देता हूं कि इसमें लाइव का कंटेंट क्या-क्या होगा और रिकॉर्डेड का कंटेंट क्या-क्या होगा, ठीक है। तो तुम लोग को ऐसे ट्रांसपेरेंसी रहेगा कि तुम लोग को कैसे कितना क्या करना है, ठीक है। देखो ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला जो पार्ट है ये बहुत इजी है, तो ये वाला पार्ट तुम लोग को रिकॉर्डेड से करने दूंगा मैं, ठीक है। ये वाला जो पार्ट है, अब की बार का पेपर में क्या हुआ, माने ये लोग क्या कर रहे हैं अभी सी एस वन में, जैसे सौ नंबर का है ना एग्जाम, तो कोई भी एक चीज पकड़ेगा, कोई भी एक चीज पकड़ के ना उससे पचास नंबर तक का क्वेश्चन दे देगा। जैसे पार्ट सिक्स पकड़ा, बेजियन ईबीसीटी क्रेडिबिलिटी, और तुम्हारा अगर वो वीक रह गया ना तो तुम एग्जाम में फेल हो जाएगा। अब ये हो रहा है एग्जाम में, तो ये डे वन पे मैं बता दिया कि फेल क्यों हो रहा है बच्चा। रिवीजन जब चालू करेगा तो ये देखना पड़ेगा कि paper A, paper B, mathematical typing, अगर एमसीक्यू एग्जाम है तो एमसीक्यू को ढंग से करना, ये सारी चीजें बहुत जरूरी है। तुमको पूरा सबको बैलेंस्ड वे में लेके चलेगा तब जाके तुम्हारा पहला सी एस वन का एग्जाम क्रैक होगा, नहीं तो इतना इजी नहीं है सी एस वन का एग्जाम को क्रैक करना। पढ़ना पड़ेगा, दिन का मिनिमम दो घंटा जब तक नहीं पढ़े तब तक सोना मत। हर दिन किताब खोलना पड़ेगा, ये डिसिप्लिन बनाना पड़ेगा कि मेरे को हर दिन मिनिमम थोड़ा सा तो पढ़ना ही है, नहीं तो फिर नहीं होगा भाई।
ठीक है। अब जैसे देखो ये वाला जो है ये रिकॉर्डेड से करेंगे अपन, ठीक है। अब देखो ये जो है, ये जो है ये, ये मैं लाइव कराऊंगा, ये मैं लाइव कराऊंगा, ठीक है। अब ये जो मैं लाइव कराऊंगा ये मैं दो बार लाइव कराऊंगा, ठीक है। जैसे देखो मैं Kolkata दिल्ली के हिसाब से डिवाइड नहीं कर रहा हूं, मैं ये चाहता हूं कि हर बच्चा ये लाइव करे। अब लाइव कैसे पॉसिबल है अब समझो चीज को। कैलकाटा में जो हम लोग का टाइम होता है वो 11 से 3 का होता है, एंड दिल्ली में जो टाइम होगा वो 4 बजे के बाद का होगा, ठीक है। सो बेसिकली ऐसा करेंगे, अब जैसे बहुत बच्चे लोग बोल रहे हैं कि वो लोग का जैसे कॉलेज है, ठीक है, तो अपने इसको एडजस्ट करेंगे ताकि किसी का मिस ना हो। मैं ऐसे टाइम पे रखूंगा ताकि किसी का मिस ना हो। मैं मेगा क्लास रख लूंगा, एक वीकेंड में मेगा क्लास रख लिया, ये समझो, तो छह छह घंटे Classes रखूंगा तो वो लाइव हो जाएगा अच्छे से, ठीक है। पॉइंट ये है कि भाई इसको लाइव करना है अपने को, ये बहुत बड़ा पॉइंट है अपना लिए। Are you clear what I am trying to say? ठीक है ना, मैं जो बोल रहा हूं एकदम क्लियर है सबको? तो 4 टू 8 बेसिकली, ठीक है। तो ये वाला पार्ट लाइव होगा। अभी आने वाला टाइम में जो भी मैं Classes लूंगा, मेरा मेन मोटिव उसमें ये रहेगा कि मैं आपको पहले बेस पूरा रेडी करूं। अभी आने वाला टाइम में आपका सबसे पहले मैं बेस रेडी करूंगा, ठीक है। तो ये जो बेस है इसमें बेसिकली आपका जनरेटिंग फंक्शन तक का टॉपिक है। देखो मेनली आप समझ लो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है ना। फिर उसके बाद में आपको रिकॉर्डेड से करना है, रिकॉर्डेड से आप करेंगे जैसे जनरेटिंग फंक्शन हो गया, ठीक है, जॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, कंडीशनल एक चीज है जो मैं लाइव कराऊंगा, कंडीशनल एंड डिफिकल्ट सम्स, ठीक है। तो बेसिकली आपको दिन का 2 घंटा घर पे रिकॉर्डिंग भी करना है और जो भी लाइव क्लास होगा वो भी आपको अटेंड करना है, ठीक है। एंड पास, अच्छा ये वाला हो गया। अब उसके बाद में जैसे आपका सैम्पलिंग बहुत इजी है, सैम्पलिंग, पॉइंट एस्टिमेशन, ये सब बहुत उतना कोई डिफिकल्ट टॉपिक्स नहीं है। तो मेनली मेरा टारगेट क्या रहेगा, देखो चीज समझो, मेरा जो टारगेट रहेगा कि आपको शुरू में बेस पूरा अच्छे से रेडी करना, फिर आप रिकॉर्डेड से मूव करेंगे, जहां जहां आपको दिक्कत आएगी, जहां जहां आपको जो भी कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स होगा वो मैं सॉल्व कराऊंगा, जितना सारा डाउट्स आपके होंगे वो मैं सारा कराऊंगा, ठीक है। एंड जो मेन जो टॉपिक है जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, जो टुवर्ड्स the end का जो टॉपिक है जिससे आप समझ लो 40-50% तक आ रहा है एग्जाम में, paper A paper B mix, ठीक है, तो वो मेरे को मेन आपको अच्छे से कराऊंगा, लेकिन वो जनवरी में कराऊंगा ताकि सब कर पाए, अभी नहीं कराऊंगा, ठीक है, अपना टारगेट सिंपल है, दिसंबर एंड तक अपने को पार्ट फाइव तक खत्म करना है एंड उसके बाद जनवरी फरवरी मार्च तीन महीना रहेगा, पार्ट सिक्स और सेवन लाइव करके अपने उसको रिवीजन करके क्लोज करेंगे। एकदम क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट कैसे कैसे क्या है, ठीक है। Don't worry, क्योंकि आपका कॉलेज भी है और मैं ये भी समझ सकता हूं कि बहुत सारे लोग वर्किंग है, तो मैं ट्राई करूंगा ज्यादा से ज्यादा चीज मैं वीकेंड पे कराऊं, तो वीकेंड पे कराने से क्या होगा, सब लोग अटेंड कर पाएंगे, मैं इस चीज को समझता हूं, ठीक है। देखो, और मैं आपके संग प्रॉब्लम डिस्कस करता हूं, ठीक है। सबसे पहला जो प्रॉब्लम है, आप लोग ऑनलाइन क्लास जो है वो अटेंड नहीं करते हो, ये बहुत गलत बात है, ठीक है। आर Programming का अगर आप लोग ऑनलाइन क्लास अटेंड नहीं करेंगे तो नहीं होगा, नहीं हो पाएगा। अभी तो मैंने बोला सक्षम खाबिया, सक्षम खाबिया अभी मैंने जस्ट बताया ना कि मैं दिसंबर में एक मॉक लूंगा, पार्ट फाइव तक का एक मॉक मैं लूंगा एंड हमारे पोर्टल पे जो आपको डिलीवरेबल्स जो मिले हैं, जैसे ऑनलाइन क्लास है, सब लोगों को लगता है छोड़ना, रिकॉर्डेड से कर लेंगे, खुद से, खुद से नहीं हो पाएगा यार, हर चीज खुद से नहीं हो पाता, ये चीज समझो, ठीक है। यस, आपको पूरा उसमें मैं आ, मैं भेज दूंगा, ठीक है। मैं कम्युनिटी सब लोग ज्वाइन कर लेना प्लीज, जो लोग भी यहाँ पर है ना, हम लोग का व्हाट्सएप का कम्युनिटी is very important, तो व्हाट्सएप का community is extremely important for you all, तो कम्युनिटी सब लोग पक्का से ज्वाइन कर लेना, ठीक है। अब देखो, एक तो ऑनलाइन क्लास आप लोग ज्वाइन नहीं करते हैं, उसके बाद में आप इंस्टीट्यूट का जो मटेरियल है वो रीड नहीं करते हो। आपको क्या करना है, इंस्टीट्यूट का पूरा मटेरियल आपको सॉफ्ट कॉपी में दिया गया है, वो आपको पूरा रीड करना है, ठीक है। उसका सारा बैक क्वेश्चन आपको बनाना है और आपको जो क्वेश्चन में प्रॉब्लम होगा वो आपको रिकॉर्डेड सेट में मिल जाएगा, खास करके exam style question. Paper B का सारा रिसोर्सेज आपको तीन से चार बार बनाना पड़ेगा, थ्री टू फोर टाइम्स। आप पहला बार बनाते हो उसी में आप बोलते हो सर हमसे नहीं हो रहा है, हो गया, नहीं, तीन से चार बार आपको बनाना पड़ेगा पेपर बी। उसके बाद में आपका आएगा एक्स असाइनमेंट्स, जो एक तरीके का मॉक है, एंड वाई असाइनमेंट, एक्स और वाई असाइनमेंट, ठीक है। सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम होता है ना, आपको पेपर ए और पेपर बी को साथ में लेके चलना पड़ेगा। तो पेपर बी अभी जैसे आप रिकॉर्डेड से थोड़ा थोड़ा चालू करो, शिवांगी मैम का जो बेसिक Classes है, ये दोनों चीज मैं आज आपको कम्युनिटी में भेज दूंगा, दोनों ही शिवांगी मैम का है, वो आप प्लीज उसे चालू करो, ठीक है। बाकी मेरा काम ये रहेगा कि आपका प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन जितना हो पाएगा, जितना हो पाएगा वहां तक का मैं पूरा कॉन्सेप्ट आपका उठा दूंगा। ऐसा नहीं खाली प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन तक ही होगा, अगर जनरेटिंग तक होता है, ज्वाइंट तक होता है, जहां तक होता है मैं आपको पूरा करा दूंगा, ठीक है, बट ये एक एस्केप नहीं है कि आप शिवांगी मैम का क्लास नहीं करोगे, उसमें और डिटेल में कराया हुआ है। मैं चालू करूंगा, मैं बेसिक प्रोबेबिलिटी कराऊंगा थोड़ा देरी, मैं रैंडम वेरिएबल्स कराऊंगा, मैं प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन करा के सम्स करा के उसको क्लोज करूंगा, ठीक है। इसमें मेरे को फाइव टू सिक्स सेशंस लगेंगे, आप समझ पा रहे हो। उसी को मैम ने और अच्छे से डिटेल में, तो जितना आप पढ़ पाओ उतना बेटर है, जितना बार एक चीज को कर पाओ उतना बेटर है। पढ़ने का कोई टाइम नहीं है, कुछ नहीं, आप जितना पढ़ पाओ फोकस होकर आपको पढ़ना पड़ेगा और थोड़ा सैक्रिफाइस करना पड़ेगा। हम सच बता रहे हैं, अगर कोई मेरे को ऐसे गाइड किया होता ना दस साल पहले, ठीक है, गाइड किया ऐसा बात नहीं है, लेकिन अगर ऐसे इस लेवल पर कोई गाइड किया होता ना, आज हम कहीं और ही होता। बहुत सिंपल सा बात है भाई, तुमको अगर सैक्रिफाइस करना नहीं आता है तो तुमको सक्सेस नहीं मिल सकता है, तुमको सैक्रिफाइस करना पड़ेगा। You need to sacrifice. Sleep पे सैक्रिफाइस मत करो, six hours of sleep is mandatory. बाहर आना जाना, खाना वाना, तुमको सब कुछ एकदम, पढ़ाई is prime focus, तुम्हारे लिए प्रायोरिटी एकदम सेट होना चाहिए कि मेरे को दो घंटा मिनिमम पढ़ना है। ये तुम्हारे लिए प्रायोरिटी नहीं हो तो तुम ये कोर्स में मत आओ, अभी पैसा लेके जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये प्रायोरिटी होना चाहिए तुम्हारे अंदर कि मेरे को मिनिमम से मिनिमम, मैं तो बता रहा हूं तुमको दो से तीन घंटा पढ़ना पड़ेगा। इतना लाइव क्लास होगा ना, मैंने यहाँ पर रिकॉर्डेड लिखा है सिद्धार्थ सर का every day there will be a class, ये मेरा गारंटी है तुम लोग को। Every day he will conduct a class, सातों दिन सर का क्लास होगा, मेरा भी ऑलमोस्ट क्लास होगा, मतलब जैसे मैं अभी यहाँ पर हूँ, अभी रेगुलर क्लास होगा, फिर तीन चार दिन के गैप में मैं कैलकाटा जाऊंगा तो सेम चीज ऑलमोस्ट मैं कराऊंगा, ठीक है। फिर मैं यहाँ पर आऊंगा, तो बेसिकली क्लास का प्रॉब्लम नहीं है, तुम पढ़ तो सही अच्छे से, ठीक है। एंड सिद्धार्थ सर का क्लास को अगर आप मिस कर रहे हैं तो आप अपने रिस्क पे मिस कर रहे हैं, because C S one का मेरे से ज्यादा अच्छा नॉलेज उनको है, ये मैं आपको अभी बता दे रहा हूं, ठीक है। तो वही अभी आपका समझ लो इ-, इसी वीक से होगा, इसी वीकेंड से होगा, अभी नहीं करा रहा हूं क्योंकि अभी मैं चार पांच दिन छह दिन थोड़ा रुक जा रहा हूं, ठीक है। उनका मोस्टली वन वीक के बाद अराउंड चालू होगा। अभी पहले आप थोड़ा सा बेस सेट कर लो, फिर सर का मैं क्लास चालू करूंगा। And sir is going to take paper A as well as paper B, main तो उनका पूरा पेपर भी है। एवरी डे मैं आपको प्रॉमिस करके जा रहा हूं, मैंने वीक में सेवन डेज, ठीक है ना, नाइन पी एम पे चालू होगा या फिर नाइन थर्टी पी एम पे चालू होगा, प्रेफरेबली नाइन थर्टी पी एम पे चालू होगा उनका क्लास, ठीक है। एवरी डे ये टाइम आपको ब्लॉक करना है, ठीक है। नाइन थर्टी से ज्यादा नहीं होगा, फिफ्टी से सिक्सटी मिनट्स का ही क्लास होगा। उसके बाद आप आधा घंटा में सो जाओ, खाना वाना खा के क्लास चालू करो, एक घंटा पढ़ के आप सो जाओ, सिंपल है। बीच में नींद आए तो भी कोई दिक्कत नहीं, नेक्स्ट डे सुबह उठ के रिकॉर्डिंग कर लेना। बट ये वाला क्लास आपको अटेंड करना जरूरी है, नहीं तो मैं नहीं सक पाऊंगा, क्योंकि सीएस ने बहुत डायनामिक्स है, बहुत सारी चीजें कराने को, तो अकेले एक आदमी नहीं करा सकता है, ठीक है। Shivangi ma'am will be taking up revision classes towards the end, ठीक है, उनका पूरा रिकॉर्डिंग्स है, but ma'am is too occupied in C S two, ठीक है। तो मैम का भी रहेगा, मैम भी वीक में वन टू करके Classes लेंगी, but Siddharth sir is going to take majorly classes for paper B, जो लाइव क्लास जो होगा, ठीक है। पेपर ए में तो मैं हूं, कोई दिक्कत नहीं है।
बेटा डैशबोर्ड आपको मिला होगा, आप एक बार एक काम करो, आपका जिसने एडमिशन लिया है ना, आप उनको बोलो आपको डैशबोर्ड का नहीं मिला, डैशबोर्ड पे सब कुछ है, डैशबोर्ड पे एवरीथिंग is given, ठीक है। क्यू फोरम है एंड अभी वो डैशबोर्ड हो गया है, ठीक है। तो I guess if the student those are taking extension, तो क्यू फोरम से उनको डैशबोर्ड में डाला, लेकिन दोनों का काम सेम है, ठीक है ना। तो ये जो मैंने आपको बताया, ये सब बातें आपको ध्यान रखनी, मैं बार-बार आपको यही सब बातें बताते रहूंगा। क्या-क्या करना है, कवरेज सुन लो एक बार, क्या-क्या करना है सारा आपको Classes करना पड़ेगा। 300 घंटे की तो आपके Classes हैं रफली, इसमें आप समझ लो 100 आवर्स मोटा मोटी मैं दूंगा एफर्ट, एंड आज से आपके पास में समझ लो 180 दिन से ज्यादा है, तो एवरीडे सर का एक क्लास होगा, मतलब 200 घंटे का लाइव क्लास सिद्धार्थ सर का होगा। एंड उनके साथ में 2 to 3 more industry experts will be there, ठीक है ना। तो इनकी भी Classes होंगी, ये भी आपको अटेंड करनी है। जितना क्लास हो पहले आप अटेंड करो, ठीक है। सबसे वो रात में एक ही टाइम रहेगा, ठीक है। ये Classes का हो गया। अब इसके बाद में मॉक, आपने जो पैसा दिया है 22,500 रुपया, इसमें सबसे अच्छा फैसिलिटी तो मॉक का है, क्योंकि डिटेल्ड इवैल्यूएशन होके आपको मिल रहा है और कहीं नहीं मिलेगा भाई, पूछने का दरकार ही नहीं, कहीं मिलेगा ही नहीं, चेक तो कोई करता ही नहीं है, छोड़ दो। डिटेल्ड इवैल्यूएशन करके आपको मिलेगा, तभी हमारा इतना नाम है। तो डिटेल्ड इवैल्यूएशन जो है वो आप तभी करवा पाओगे जब आप टाइम पे Syllabus खत्म करोगे, क्योंकि हमारा मॉक का डेडलाइन क्रॉस मतलब क्रॉस, उसके बाद हम नहीं करा पाएंगे। तो मेरे साथ साथ चलना पड़ेगा आपको। बीच में कभी भी आपको लग रहा है आप भटक गए हो, 10 से 15 दिन आप भटक गए हो, तो हमको कॉल करो, आप हमारा टीम को रीच करो, one to one mentoring book करो। वन टू वन मेंटरिंग की फैसिलिटी दी गई, लेकिन कोई उसको यूज नहीं करेगा। वन टू वन मेंटरिंग का फैसिलिटी दिया गया आपको, आप वहां पर जाके स्लॉट बुक कर सकते हो 15 मिनट का, ठीक है। उसके बाद में इंस्टीट्यूट का मैट को जितना रीड करेंगे उतना नॉलेज बनेगा, ठीक है। पास तो छोड़ो, एग्जाम में बैठने दिन हमको पता होगा कि हम पास हो रहे हैं, उसके लिए आपको एकदम अच्छे से करना पड़ेगा। एंड पेपर बी जो है वो आपको रेगुलरली करना पड़ेगा। उसके साथ में आपको करने पड़ेंगे रिवीजन नोट्स, जिसमें लास्ट 20 टर्म्स के पेपर हैं, उसके पहले के भी पेपर्स आपको करने पड़ेंगे, एंड आपको करने पड़ेंगे आईआई के पेपर्स, आईआई के पेपर्स आपको करने पड़ेंगे। हाँ हाँ, अरे हाँ, कंटेंट नहीं डेवलप होगा ना, तुम समझा नहीं बेटा। कंटेंट अच्छा अच्छा दिमाग कैसे डेवलप होगा? तुम अपना जब एक चीज समझो, यहाँ पर बात पास फेल का तो हो ही नहीं रहा ना। पास तो मैं बोला जिस दिन तुम एग्जाम दोगे तुमको उसी दिन पता होगा एग्जाम दे रही हो मतलब पास हो। तो वैसा प्रिपरेशन के लिए तुमको तो मेहनत करना पड़ेगा कि कहीं से कहां से देगा, कहीं से कुछ भी देगा मैं पास होऊंगा, मेरे को ये पता है, ये चाहिए कि कहीं से वो कुछ भी दे दे मैं पास होके रहूंगा, ठीक है, ये समझना पड़ेगा हम लोग को। अब उसके बाद में एग्जाम में ना कुछ रूल्स हैं जो आप लोग ब्रेक करते हो, जो मैं अभी बता देना चाहता हूं। एक चीज बेसिक समझ लेना। सबसे पहले आईएफओए पे आएंगे क्योंकि आईआई में ज्यादा कोई रूल है नहीं, प्रॉक्टर्ड है तो वो टाइम पे सबमिट वगैरह वो आप लोग सबको पता है, ठीक है। एंड एमसीक्यू का ना हमारा CS1 में 1500 से भी ज्यादा एमसीक्यूज है आईआई स्टूडेंट्स के लिए एंड आईएफओए स्टूडेंट्स के लिए, जो आपके डैशबोर्ड पे आपको मिल जाएगा। तो चैप्टर वाइज है वो, बहुत लोग बोलते हैं आपके यहाँ पर चैप्टर वाइज टेस्ट नहीं होता है। एमसीक्यू का जो टेस्ट है वो क्या है, वो चैप्टर वाइज ही तो है। उसको सारा सेलेक्ट करो और एमसीक्यू दो, टेस्ट दो। उसमें इतना अच्छा है कितना में कितना अटेम्प्टेड, कितना गलत, फ्लैगिंग का सिस्टम है, फिर तुम दोबारा रिविजिट कर सकता है, तुमको वहां पर अपना परफॉर्मेंस दिखेगा डैशबोर्ड में। तो ये सब फैसिलिटी यूज क्यों नहीं करता है, ठीक है ना। अब एग्जाम रूल्स में समझ लेना, आईएफओ में बात करता है, आईआई का तो प्रॉक्टर्ड होगा, घर से होगा, ठीक है। आईएफओ में ना एक टाइम होता है पेपर सबमिट करने का। जैसे मान लो 3 घंटा 20 मिनट का एग्जाम है, ठीक है, 3 घंटा 20 मिनट का एग्जाम है और तुम अगर मान ले 1 मिनट भी लेट कर दिया ना तो तुम्हारा पेपर एक्सेप्ट नहीं होगा। अपलोड टाइम होता है उसमें 30 मिनट्स का एक अपलोड टाइम होता है, ठीक है। 3 घंटा 20 मिनट का एग्जाम है, मान लो तुम्हारा एग्जाम खत्म होना था 4:20 पे, तुम्हारा फाइल जो है, तुम्हारा जो फाइल है, तुम्हारा फाइल मान लो तुम कर दिया 422 पे क्लोज, गया 6 महीने का मेहनत पूरा पानी पे गया, नहीं एक्सेप्ट करेगा। They are very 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 strict, very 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 strict, I repeat, ठीक है। तो क्या करना है, 2 मिनट पहले ही फाइल को बंद कर देना है। अगर अपलोड टाइम 4:20 का है तो 4:18 पे ही फाइल को बंद करके 4:20 के पहले सबमिट। सिंपल है यार, तुम 2 मिनट में कितना लिख लेगा, जिसको आता होगा पेपर वो 3 घंटा में ही लिख लेगा। तुम बात समझ, लास्ट का 5 मिनट में तुम कितना लिख लेगा, ठीक है। ऐसा कोई काम मत करना, ये सब चीज देख लेना। फाइल में ऑटो सेव वाला फीचर ऑन है क्या, तो क्या होता है बहुत बार तुम बंद कर दिया अपना फाइल, ठीक है, तुम रिव्यू के लिए अपना फाइल खोला जब तुम्हारा टाइम लिमिट खत्म हो गया, ठीक है, अपलोड टाइम में, एंड हल्का सा तुम एक छोटा सा एक डॉट या फिर कुछ चेंज किया तो वो ऑटो सेव हो जाता है, लास्ट मॉडिफाइड टाइम ले लेगा तुम्हारा 423, 424। तो ऐसे झमेला में जाना ही क्यों है भाई, ठीक है। तुमको जो मिलता है वो जिप मिलता है, बहुत सारा पेपर भी में तुमको जिप मिलता है, ठीक है। जिप में क्या नियम होता है, हाँ नोटिफिकेशन आया है, बट मैं आपको अभी का बता रहा हूँ। प्रॉक्टर्ड है, ठीक है, अगर प्रॉक्टर्ड भी है तो भी तो पेपर तो टाइम पे ही सबमिट करना पड़ेगा ना, क्योंकि आईआई का क्या होता है, आईआई का प्रॉक्टर्ड में भी एक पोर्टल होता है, और अभी तो एमसीक्यू हो गया तो वो ऑटो सबमिट ले लेगा, तुमको सबमिट बटन दबाने का दरकार नहीं है। IAI is not centre based, IAI is home based, अभी तक का जो भी इंफॉर्मेशन है, and mostly they are in talking terms की एसेट को भी हटा देंगे, तो ये भी एक न्यूज है। एंड और एक जो मेरे को जो अपडेट है, जो मेरे को लगता है जो ये लोग करेंगे, जैसे एसओए का जो एग्जाम होता है जो यूएस बेस्ड होता है, उसमें जैसे बहुत बार एग्जाम होता है साल में, जल्दी जल्दी एग्जाम होता है, रिजल्ट भी आईआई से जल्दी आएगा, तो ये लोग भी ट्राई करेंगे मल्टीपल अटेम्प्ट्स एग्जाम का करने के लिए, ठीक है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ आपका प्रिपरेशन जितना अच्छा रहेगा, जितना जल्दी रहेगा ना, आप नेक्स्ट अटेम्प्ट दे पाओगे। अब फॉर एग्जाम्पल वो लोग आईएफओ जैसा स्ट्रक्चर में आ गए कि आप CS1 as a non member दे सकते हो, तो आप आईएएस एग्जाम दे देना फटाफट, क्या दिक्कत है? आप क्यों वेट करोगे अप्रैल तक का? अगर अपना Syllabus जनवरी तक खत्म हो रहा है, क्योंकि दोनों इंस्टीट्यूट बिल्कुल सेम है। बहुत लोग मेरे से ये भी पूछते हैं कि दोनों में किसमें से करना चाहिए, भाई दोनों बिल्कुल सेम है। आपका हर अटेम्प्ट का जो एग्जाम फीस जो है उसमें आपका समझ लो 6000 के आसपास का फर्क होगा, 6000 के आसपास का फर्क होगा, ठीक है। पासिंग रेट आईआई का भी अब बढ़ गया, आप खोलो लास्ट 3-4 अटेम्प्ट का खोलो, आईआई का भी पासिंग रेट बढ़ गया अब तो। आईएफओ का तो कम हो रहा है और आईआई का बढ़ रहा है। अगर आपको मैथमेटिकल टाइपिंग ये सब नहीं करना है तो आप आईआई से करो, ठीक है। अगर आपको एमसीक्यू ज्यादा अच्छा लगता है तो, क्योंकि एमसीक्यू अच्छा है एक तरीके से देखा जाए तो, रिजल्ट भी जल्दी आएगा। लेकिन अगर आपको ये नहीं मेरे को ओपन बुक एग्जाम अच्छा लगता है, मैं स्ट्रक्चर ठीक है, तो आप आईएफओ से करो। रिकॉग्निशन दोनों का है, जॉब दोनों का है, कंटेंट दोनों का सेम है, इट्स जस्ट दैट आईआई में पेपर हल्का डिफिकल्ट है, फिर चैलेंजिंग आ सकता है, तो वो आपको देखना है, बट वैल्यू दोनों का सेम है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है ना। और तो जो भी अपडेटेड, अच्छा, और एक एग्जेम्पशन का बात है, आईएफओ का एग्जेम्पशन आईआई देता है, लेकिन आईआई का एग्जेम्पशन आईएफओ नहीं देगा, ठीक है। तो ये भी चीज है। जिप फाइल में क्या होता है, बहुत बार क्या करता है, जिप फाइल को क्या होता है, पहले एक्सट्रैक्ट करना पड़ता है, तो एक फोल्डर बनता है, ठीक है, फिर वो फोल्डर में जाके आपको अपना फाइल को ओपन करना पड़ता है। बहुत लोग क्या करता है, जिप से डायरेक्टली उसको डबल क्लिक किया, जिप खोला और उसको उस पर काम करना चालू कर दिया, और वो फिर फाइल उड़ जाता है, सेव नहीं होता है। तो जिप को एक्सट्रैक्ट करना बहुत जरूरी है। ये सब बेसिक बेसिक चीजें जो हम लोग एग्जाम में बताते हैं, शिवांगी मैम का हर एक छोटा छोटा चीज का वीडियो बनाया हुआ है, तो ये सब तुम लोग को ना थोड़ा कॉशियस वे में करना। All the time in life you can not be casual. ये एक प्रोफेशनल कोर्स है जो तुम ज्वाइन किया है, तो हमेशा all the time in life you can not be very casual कि हाँ ठीक है चलो देख लेंगे, हाँ ठीक है लोग ऐसे ही बोलते हैं। नहीं यार, ये छोटा सा गलती आज मेरे संग क्या हुआ मैं तुमको बताता हूँ। मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ कि मैं भी पहले तुम लोग की तरह ही था, आवारा टाइप का।
मेरा सीपी थ्री का एग्जाम था, मेरे को ना स्टूडेंट लोग अपना फाइल भेजता है, लाइक जब एग्जाम हो जाता है ना कि हाँ सर देखिए, बहुत पहले का बात है, दो साल ढाई साल हो गया, तो क्या हाँ सर मेरा सब कुछ ठीक है ना, पेपर में देख लीजिए हल्का सब कुछ ऐसे। सबमिट करने के बाद में वो लोग भेजता है मेरे को, सर ये वाला क्वेश्चन का मैंने वर्किंग ठीक किया है कि नहीं बताइए, ऐसे नॉर्मली पूछता है। तो मेरे लैपटॉप में दस बारह फाइल्स थे एआरएन का, ठीक है, और मैंने अपना भी एआरएन सेव किया, ठीक है, मेरा मान लो समथिंग समथिंग एआरएन है, एक्चुअल रेफरेंस नंबर आईएफओए का। तो जस्ट जब अपलोड टाइम हुआ, मैं पांच मिनट पहले ही पेपर बंद कर दिया था, मैं गया वहां पर, जो पहला दिखा फाइल मैं उसमें देखा कि हाँ ये एआरएन है, मैं क्लिक किया और अपलोड कर दिया। अभी तो प्रीव्यू ये सब का फीचर होता है, बट उस समय ऐसा फीचर नहीं था, प्रीव्यू ये सब का फीचर नहीं था। वहां पर क्या आप जाओ अपलोड कर दो सबमिट, और कोई कॉन्फर्मेशन वगैरह उस समय कुछ जस्ट चालू ही हुआ था ये सब चीज। And I uploaded the wrong file, मेरे को जीरो मिला था सीपी थ्री में, ठीक है। तो ये सब मैं आपके संग शेयर इसलिए कर रहा हूं कि ऐसा ऐसा गलती होता है जब आप केयरलेस होता है। I was very careless. जैसे ही मैं अपलोड किया ना, I just call them and mail them कि हाँ मेरे से ये गलती हो गया। दे ऑलवेज सेड कि आपने जो फाइल सबमिट किया हम वही एक्सेप्ट करेंगे। Just to tell you that they are very strict in their rules, be it IAI, be it SOA, be it IFoA. Cheating बिल्कुल मत करना, पूरा दो साल का बैन लग जाएगा। सब लोग को यही लगता है कि हम नहीं होंगे, सब जैसे मरना है, सब लोग को ये लगता है कि हम नहीं मरेंगे, बट मरता तो सभी लोग है। तो बहुत सिंपल सी चीजें, चीटिंग मत करना बिल्कुल, ठीक है। तो आज के दिन पे समझ लो हमारे यहाँ से इन अ स्पैन ऑफ इतना साल में सौ के आसपास अराउंड बच्चे बैन हो चुके हैं, डिस्पाइट टेलिंग इतना बार, कोई अटेम्प्ट में दस बच्चे, पांच बच्चे, पांच बच्चे, आठ बच्चे, दस बच्चे, ऐसे करके इतना साल में। तो ये सब बेसिक बेसिक चीजें जो आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना। आप मान लो चीटिंग करके आप पास हो भी गए, लेकिन इंटरव्यू में फिर क्या होगा, इंटरव्यू में पूछेगा आप तो जवाब नहीं दे पाएंगे। और सी एस वन अगर आपका अच्छे से नहीं होगा तो सी एस टू ये सब का तो बात ही छोड़ दो, नहीं हो पाएगा वो सब। तो ये सब बेसिक बेसिक चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। हाँ वो हो सकता है, म्यूचुअल रिकॉग्निशन एग्रीमेंट है फेलोशिप लेवल पे, बट इंडिविजुअल एग्जम्पशन नहीं है। आईआई अभी एग्जम्पशन दे रहा है बट आईएफओ नहीं दे रहा है। Sir if I clear different exams from different institutes can I still be, नहीं, आपको सबको एक जगह से करना पड़ेगा, ऐसे नहीं होगा दो इधर से दो उधर से, वैसे नहीं होगा। हाँ नहीं नहीं, IFoA is home based, open book exam है अभी के लिए, and IAI is also home based but वो प्रॉक्टर्ड है। न्यूज बहुत आ रखा है कि आईएफओए भी एमसीक्यू इंट्रोड्यूस करेगा, बट जो भी अपडेटेड न्यूज होगा वो हम लोग के कम्युनिटी में आते रहेगा, ऑफिशियल जो भी होगा, ठीक है। सो ये बेसिक मैंने आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग दी है, ठीक है।
It's not, I am not very sure, ठीक है, कि आप लोग का फाइल एक्सेप्ट होगा कि नहीं होगा, ठीक है। बट अभी जो आपने सबमिट कर दिया है, अब आगे का बिल्कुल मत सोचिए, अभी आपको यही सोचना है। देखो और भी बहुत सारे बच्चे हैं जो लोग मेरे से ये पूछ रहे हैं कि हम लोग नवंबर एंड तक अपना Syllabus खत्म कर ले क्या? हाँ कर लो, इससे अच्छा तो कोई बात ही नहीं होगा अगर तुम लोग नवंबर एंड तक अपना Syllabus खत्म कर लेता है तो, ठीक है। तो बेसिक क्या है ना कि मैं जो एडवाइस जो दे रहा हूं, आप अगर उसको अच्छे से फॉलो करेंगे तो हम लोग हो सकता है नवंबर एंड तक ही सब कुछ खत्म कर ले। आपके तरफ से कितना इनपुट आ रहा है वो बहुत मैटर करता है। आप अगर इनपुट आप अगर अच्छे से नहीं करेंगे तो फिर मेरा नहीं हो पाएगा वैसे, ठीक है। तो ये एक बेसिक इंट्रोडक्शन था जो मैंने आपको दिया है, ठीक है। एंड जो एग्जाम आपने दिया है उसके बारे में बिल्कुल भी मत सोचिएगा, वो हो चुका है। अभी आपका रिजल्ट आएगा तीन चार पांच दिसंबर को, उस समय सोचिएगा। अभी आप खाली CS1 पे ही फोकस करिए, दैट्स इट, ठीक है ना। थैंक यू। एंड कल से हम लोग का नॉर्मल क्लास चालू हो जाएगा, ठीक है। एंड जो टाइमिंग है उसका मैं थोड़ा सा बात कर लेता हूँ, ठीक है। ऐसा कोई है यहाँ पर जो फिजिकल क्लास अटेंड करना चाहता है बट टाइमिंग की वजह से अटेंड नहीं कर पा रहा है? ऐसा कोई है तो प्लीज बताओ। ओके, आप अपना प्लीज टाइम लिख दीजिए, आपका कॉलेज कितना बजे खत्म होता है, कॉलेज कितना बजे खत्म होता है। आ, बेटा हमने डाल दिया ऑलरेडी, आप देखो आपके उस पर आपको मिल जाएगा। आप देखो आ, हमने डाल दिया है उस पे, आकर्ष गोयल, हमने हमारे डैशबोर्ड पे डाल दिया है। मैं ना आपको आ, हमारा कम्युनिटी में ना एक सेंटर का नंबर दे रहा हूँ, अगर आपको डैशबोर्ड रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है ना तो आप उस नंबर पे कॉल करके अपना डैशबोर्ड का प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकते हो। और एक बार आपको डैशबोर्ड का एक्सेस मिल जाएगा फिर उसके बाद तो आप क्वेरी टिकट रेस कर सकते हो। सिर्फ एक जन का है, सेवन पी एम तक आपका, आपका क्लास है बेटा, तब तो आपको रिकॉर्डेड में ही करना पड़ेगा, कोई उपाय नहीं है, ठीक है। हाँ वो व्हाट्सएप ग्रुप कोई नहीं है, व्हाट्सएप ग्रुप कुछ भी नहीं है, व्हाट्सएप ग्रुप बोल के नहीं है, कम्युनिटी है, ठीक है ना। हाँ माही गोयल आप सही बोल रहे हैं, हाँ ठीक है, क्यू फोरम पे भी सारा चीज जा रहा है, हाँ ठीक है, ठीक है। Thank you all of you, हम लोग कल मिलते हैं, ठीक है ना। और प्लीज डेली डैशबोर्ड को चेक करना is very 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 important. Dashboard को बार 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 चेक करते रहिए, ठीक है। Thank you.